अस्सलामुअलैकुम फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ Aaloo sowa methi saag बनाने की रेसिपी। तो चलिए रेसिपी स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम एक कढ़ाई में तीन से चार चम्मच तेल गरम कर लेंगे और उसके अंदर एक मीडियम साइज़ की जो प्याज है उसको बारीक बारीक काट के उसमें डालेंगे और थोड़ी हरी मिर्चें ले लेंगे और हरी मिर्चों की तादाद आप आपकी मर्ज़ी के मुताबिक कम भी कर सकते हैं और उसको मतलब खड़ी नहीं डालेंगे, बीच में से जो है उसको कट लगा देंगे हरी मिर्चों में, फिर डालेंगे और एक चम्मच ज़ीरा डालेंगे और एक मिनट तक का इसको अच्छे से फ्राई करेंगे ताकि जो ज़ीरा, हरी मिर्चें और जो प्याज है वो अच्छे से फ्राई हो जाए। तो देखिए एक मिनट हो चुका है। अब इसमें हम मेथी और सोआ डालेंगे। यहाँ पर मैं एक जूड़ी मेथी की और एक जूड़ी जो थी आ, सोआ की यूज़ कर रही हूँ। मतलब वो जो एक एक बंडल्स आते हैं ना उसके सिंगल सिंगल वैसे वाले बंडल्स यूज़ की हूँ मैंने। और उसको पहले मेथी और सोआ को अच्छे से धो लेने का और उसको बारीक काट लेने का और फिर उसके इसके अंदर हम डाल देंगे और फिर इसे अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। फिर हम तीन मीडियम साइज़ के जो आलू है उसको चौकोर साइज़ में काट लेंगे और क्यूब्स में, और वो आलू को इसमें डाल देंगे और एक टमाटर को बारीक काट के इसमें डाल देंगे और अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। नमक जो है हम हमारी ज़रूरत के मुताबिक इसमें डालेंगे। फिर अच्छे से इसको मिक्स करेंगे और पंद्रह मिनट तक का स्लो फ्लेम पे पकाएंगे। इसे हमको ढक के पकाना है और स्लो पे ही पकाना है, आप फास्ट मत करिएगा वरना जलने का उसमें ख़तरा है कि साग जल जाएगा। और जब आप पंद्रह मिनट तक का इसे रखेंगे स्लो फ्लेम पे पकाने के लिए, तब बीच-बीच में दो दो तीन तीन मिनट के बाद क्या करिए कि उसे बीच-बीच में चलाते रहिए, मतलब ढक्कन हटा के उसे थोड़ा-थोड़ा बीच में दो तीन मिनट तक का चला लीजिए। देखिए अब पंद्रह मिनट हो चुके हैं, हम आलू को चेक कर लेते हैं। आलू जो है अच्छी तरह से गल चुका है और ये साग जो है अच्छा नरम हो चुका है। ये अच्छे से हमारा जो साग है वो रेडी है। अब हम गैस को बंद कर देंगे। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई है, साग बनाने की रेसिपी, तो आप मेरे वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिए। अगली वीडियो में फिर मिलेंगे, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।